कार्यक्रम में मुख्य अतिथी के रूप में Dr. Blossom Kochar, Global Six से अमरपreet सिंग और लायन तेजपाल सिंग शामिल हुए, VIP गेस्ट में Dr. Harbakh Singh और Special Guest में लायन Dr. Pratibha Agrawal, लायन सरबजीत सिंग, लायन करनेल सिंग शामिल थे, Guest of Honor के रूप में इंद्रजीत सिंग, नेहा, सुनीता अगरवाल, अवनीत कॉर भाटिया, निधी बक्षी, पायल नायभांदा, मोहित बत्रा, संगीता जैन, पत्रकार नीलिमा थाकुर, सुष्मा वर्मा, सुनीता गुलाती, लायन ओंकार सिंग रेनू, रश्मीत कॉर बिं उपस्थित थे, विशिष्ट अतिथी के रूप में देवेंद्र सिंग चावला और जीतु चोपला ने भी कारेक्रम में भाग लिया, सांस्कृतिक कारेक्रम में पिछले 6 सालों में कल्यान त्रस्ट की उपलब्धियों और कारियों को साजा किया गया, बच्चों की प्रस् और सहयोगियों का आभार व्यक्त किया, जिन्होंने संस्था के उद्देशों को पूरा करने में मेहत्वपूर्ण भूमिका निभाई जो आप देखेंगे भरपूर एनरजी थी और कोई नहीं सोच सकता कि इस्लम एरिया के बच्चे आज इसना अच्छा बपॉम कर रहे हैं, तो सब के पीछे इंदर जी जो अपनी एनरजी डाल वही है, मैं उनको बहुत बहुत शुकामनाय देती हूं और आगे भी मैं उनका साथ एंदी देती रहूंगा. और एक महिला की रूप में, एक आदर्श की रूप में, वो समाज में एक मैसेज भी दे रही है, कि आईए, अब समय आ चुका है, कि समाज के लिए कुछ कर गुजर, और समाज की सेवा के लिए हित के लिए हम सामने आए, मैं भी देश का एक राष्टपती पुरसकार से सम् बविश्य में निश्ची थी, मैं सरकार के और से भी उनको बदाया देता हूँ, और इन सभी गतिवीदियों में हम उने जोड़ना चाहेंगे, आने वाले 12 अगस को हमने मैडम को राष्टपती सेवा पुरसकार से भी सम्मान करने का संकल्प लिया है, अदर्नी मंतरी जी के द्वारा वो सम्मान हमोंने बदान करेंगे, और जिस तरह से वो अस्पताल में काम मैं देखता हूँ कि जिन्देगी में दो चीजे हम अबोइट करने का कुशिश करते हैं, यो तो कोट कचेरी का जंजट है, अस्पताल की जुद्विदा है, लेकिन अस्पतालों में भी जी बड़ी ताकत के साथ कर रही है, उसके जजबे को मैं सलाम करता हूँ, और फांडेशन डे की मैं बहुत-बहुत सुपकामने देता हूँ, आप सभी जो मीडिया करने के आपको भी दन्यवाद दूँगा कि छोटे प्रोग्राम को भी लोगों तक पहुचाने के लिए आ बाद जी खरत दूघ कि रखी द司र्श एपकाम प्रोगें हैं लेगद थे़िए को भी लोगे घरे आफًे के वे चुच फे बहुतार हैं बहुत तूशनी्वाद चिए यह विनक में दोन्स ठाहीं होच मैंेब गर्शन्द चाश्मय तोकर हैं झारमूटे का बड़े अ gibtना ह चिल्रेन बुक्स और बाग्स और श्टेशनरी और फिर विए बेर से लिए तो आप बाद देर को आप देर से टीजिए है जी कहा है तो बियान टर्स के सिथ पांडेशन देर की सेलिवरेशन है उसके प्लब्ब में यही कहना चाहती हूं कि यह एक बहुत लंबी जर्नी है और इसको ब्यान कर पाना शायद बहुत मुश्किल होता है अगर आप इसको सोचें की शोचल वर्क है यह शोचल वर्क के साथ से ज्यादा एक बॉंड है इन बच्चों को जो कि इसलम्ज में रहते हैं उनको लगता है कि शायद हम एक अलग के बच्चे हैं तो इनके लिए हम काम कर रहे हैं हमारा मकसद है इनको कॉन्फिरेंस दिलवाना कि यह भी आप लोगों के जैसे हमारे जैसे बच्चे हैं और आज यह जो जर्नी है 6 साल तक पहुंच रही है तो मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि खुशी होती है जब आपके साथ लोग भी जोड़ते हैं और एक जगे भी आप पॉंटिन्यू काम करते हैं और उसके रिजल्ट सामने आते हैं तो आज मैं सिट्स पाउंडेशन डे मनाते हुए बहुत कुश है तो यह न सिर्फ लंगर सेवा करते हैं इनकी लंगर सेवा होस्पिटलू में होती है और इनका कल्यान स्टडी सेंटर भी है इनके जो साथ में अरोमा कोचर बनोसम जो कमपनी है उनलोग उने इनके साथ किया ना यहां की बलकि जमु कश्वीर में भी तराल में इनुने मेरे साथ दो प्रोजक्त किये है कल्यान वालों ने और मैं वहां से कश्वीर से इसी प्रोग्राम के लिए यहां आँ हूँ क्योंकि यह जो सुसाइटी में जितने भी लोग काम करते हैं उनका काम देखे एक हमें इंच से थोड़ी सी परिना मिलती है कि अगर आप काम करते रहोंगे प्रोजक्त करते हैं जैसे हम लोग लंगर करते थे आज तक यह मंदिर में करते थे या गुर्दवारे में करते थे तो लेकिन इनूंने कंसेप्ट चेंज्ज किया तो हॉस्पिटल में गए क्योंकि वहां नेडी लोग थे खास कर जो आपने कोविट के दोरा देखा दोरा लोग डरते थे लोग बीमारी। कि वज़े से डरते थे अपने घरवाले भी खाला लेकि कहीं नहीं जाते थे लेकिन कि वाले टीम वहां पोची इन्होंने इसी तरह से हमने राशन वेट राशन वगरा किया तो एक मैसेज जाता है कि अगर हमने सोसाइटी की अफलिफ्टमेंट के लिए कुछ करना है तो ऐसे इन्शेट्यूज को लेना बहुत ज़रूर थे मैं अपने आपको बहुत की सोभाग्याशाली समझ रहा हूं कि मैं कल्यान से जुड़ा हूं और मैंने इसको पाया कि बहुत ही सेल्फलेस सर्विस है कोई एजेंडा नहीं है एक सर्वसी है इनका मोटो तो मैंने कि कुछ जा मैं और अपने आपको श्कून देखुरूर विहार दिल्ली से मारिदास की रिपोर्ट देखते रहिए आपका अपना चैनल आंचलिक खबरें अपनों की खबर आप तक कि ए एक सासब प्रौस चैए अजय ओमान पर देखंग Mobile